जय हिंद दोस्तों। राजनीति मेरे देश के युवाओं से मेरी बस एक ही गिला रहती है कि जो हमारे देश के पढ़े लिखे युवा होते हैं ना, जो अपने आप को ये मानते हैं कि भाई हम बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल हैं, हमने काफ़ी ज़्यादा पढ़ाई कर ली है और हम बहुत ज़्यादा योग्य हो चुके हैं, इस श्रेणी में आने वाले युवाओं के साथ एक समस्या ये रहती है कि हमारे देश की जो मूलभूत परेशानियां होती हैं और वो अखाड़े, जिन अखाड़ों में इन परेशानियों को लेकर मुंह जुबानी लड़ा जाता है, उन अखाड़ों से हमारे देश के युवा, खासतौर पर पढ़े लिखे युवा, दूर होते जा रहे हैं। सिर्फ मेरी एक ये परेशानी है हमारे देश के युवाओं से, बाकी अच्छा बुरा गलत सही ये सभी अपने बारे में जानते हैं और उसी तरीके से तरक्की भी कर रहे हैं, और जो नहीं समझ पा रहे हैं वो तरक्की नहीं कर रहे हैं। मसलन के लिए अभी की ही बात ले लीजिए, कांग्रेस। कांग्रेस पिछले आ, हम 2014 से अभी तक की बात करें तो पिछले करीब 6 से 7 सालों से कांग्रेस की जो गत हो रही है और जो लगातार गत होती जा रही है, उसके लिए और कोई नहीं बल्कि कांग्रेस खुद ही कहीं ना कहीं जिम्मेदार है। कांग्रेस अपने आप में एक बहुत अच्छी पार्टी है जिसका इतिहास बहुत बड़ा रहा है, बहुत वैभवशाली रहा है। ऐसे में इस पार्टी का इस गत्ते गत तक गिर जाना कि वो एक अपने आप को एक स्ट्रांग विपक्ष भी घोषित ना कर पाए, वो कहीं ना कहीं सवालिया निशान लगाने वाला होता है। अब ऐसे में यूपी जो कि एक बहुत बड़ा क्षेत्र है भारत का, प्लस एक बहुत बड़ा गढ़ भी माना जाता था कांग्रेस का, जहाँ पे कि दो जगह थी, अमेठी और रायबरेली, ये दोनों तो मतलब कांग्रेस के लिए गढ़ थे कि भैया यहाँ तो कांग्रेस हार ही नहीं सकती। लेकिन हमने जो पिछला चुनाव देखा 2019 का, उसमें हमने देखा कि किस तरीके से स्मृति ईरानी जी ने अमेठी में सेंध लगाते हुए राहुल बाबा को वायनाड के लिए टिकट कटवा दिया, लेकिन कांग्रेस वहाँ भी नहीं समझी। उनको लग रहा था रायबरेली तो अब भी हमारा है, लेकिन कल जो एक इंसिडेंट हुआ, उस इंसिडेंट के बाद जो घटनाएं हुई हैं उससे मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस की रातों की नींद ज़रूर उड़ जाएगी। सोमनाथ भारती, अगर अभी तक आपने इस शख्स का नाम नहीं सुना है तो फिर आप ज़रूर ये वीडियो गलत देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि सोमनाथ भारती आम आदमी पार्टी के एक नेता हैं। उन्होंने कल यूपी में रायबरेली पहुंचे और वहां पे वो दौरा करने लगे साहब वहां के सरकारी स्कूलों का और हॉस्पिटलों का, और दौरा करते हुए उन्होंने कई तरह की अभद्र भाषा बोली। ऐसा लग रहा था पहले से सोच के गए थे कि इस तरह की भाषा का उपयोग मुझे करना ही है, जिसमें से कि मुख्य बिंदु मैं आपको बता दूं उस बात का ये था कि योगी की मौत तो निश्चित है। अगर आप योगी को नहीं जानते तो यहाँ बात हो रही है सीएम योगी आदित्यनाथ जी की, जो कि यूपी के, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। उन्होंने ऐसा कहा। इसके बाद एक शख्स था जिसने उनके ऊपर स्याही फेंक दी और ये महाशय पुलिस के ऊपर भड़क पड़े और ये सब साजिश वाजिश सब बताने लगे। तो ये सब कुछ कर्मकांड हुआ सोमनाथ भारती जी के साथ, जिसके बाद वहाँ पे एफआईआर भी दर्ज हुई, उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया। तो ये सब चीज़ें हुई। जिस शख्स ने उनके ऊपर स्याही फेंकी थी उसका नाम था जितेंद्र सिंह। अब बात आगे बढ़ती है, थोड़ी सी फैलती है, लोग इसके बारे में लगातार बातें करना शुरू करते हैं और जैसे ही बातें होना शुरू होती हैं, सीधे सबसे पहले जो बुरी खबर आती है वो आती है कांग्रेस के लिए।
कांग्रेस के लिए क्यों आती है भैया बुरी खबर? कांग्रेस के लिए बुरी खबर इसलिए आती है क्योंकि रायबरेली से जो कांग्रेस के विधायक हैं उनका नाम है राकेश सिंह। राकेश सिंह पहुंच गए भैया जितेंद्र सिंह को, मतलब जिन्होंने स्याही फेंकी थी, उनको सम्मानित करने के लिए। इक्यावन हज़ार रुपये दिए, मालाएं पहनाई और उन्होंने उसके बाद तारीफों के पुल बांध दिए सीएम आदित्य, YogiAdityanath जी के लिए। अब ये पूरी खबर मैं आपको ज़रा पढ़ के सुनाऊं तो ज़्यादा सही रहेगा, जिससे कि आप लोगों तक भी सही बात पहुंचेगी। तो किस्सा कुछ यूँ था कि आम आदमी पार्टी विधायक सोमनाथ भारती पर हुई कार्रवाई को रायबरेली से कांग्रेस विधायक राकेश सिंह ने सही ठहराया। इसको लेकर वो योगी सरकार के समर्थन में आ गए हैं। उन्होंने कहा कि अपशब्दों व विवाद-, विवादित बयान के मामले में सोमनाथ भारती पर रसुका या फिर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। इसके साथ ही राकेश सिंह ने सोमनाथ भारती पर स्याही फेंकने वाले हिंदू युवा वाहिनी के जिला संयोजक जितेंद्र सिंह को इक्यावन हज़ार रुपये और माला पहनाकर सम्मानित भी किया। इस कार्यक्रम के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि कल हमारे प्रदेश के देवतुल्य मुख्यमंत्री YogiAdityanath के ऊपर दिल्ली के आम आदमी पार्टी के पूर्व न्याय मंत्री ने अभद्र टिप्पणी की थी और उसका जवाब जितेंद्र ने उनके मुंह पर कालिख पोतकर बहुत अच्छे से दिया। इसलिए मैंने सोचा कि उनको इक्यावन हज़ार रुपये देकर सम्मानित किया जाए। इसने, अ, रायबरेली का, पूरे हिंदू समाज का सम्मान बचाया है। ऐसे ईमानदार और कर्मठ मुख्यमंत्री के साथ जो उन्होंने अभद्रता की थी उसका उनको फल मिल गया। अब यहाँ पे जो बातें, अ, राकेश सिंह जी ने करी हैं वो या तो उनकी भक्ति दिखाता है, जिसको कि हमारे देश में अंधभक्ति भी कहा जाता है, या फिर ये दिखाता है कि कांग्रेस के किले में, जो कि उनका रायबरेली में है, शायद सेंध लग चुकी है और अगर अभी भी कांग्रेस ने अपने विभीषण को नहीं पहचाना तो हो सकता है उनको बहुत देर हो जाए, क्योंकि रायबरेली ही एक ऐसी जगह बची है जहां पे सोनिया गांधी आज भी डंके के साथ जीत अपनी सुनिश्चित मान सकती है और प्रियंका गांधी के जन्मदिन पर उनको इससे बेहतर तोहफा और कुछ मिल भी नहीं सकता था। गौरतलब है कि रायबरेली सदर के गेस्ट हाउस में सोमवार यानी 11 जनवरी 2021 को उस समय हंगामा हो गया जब दिल्ली के आम आदमी पार्टी के विधायक व पूर्व मंत्री सोमनाथ भारती के ऊपर हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ता का विरोध सामना कर, का विरोध सामना करना पड़ा। हिंदू युवा वाहिनी के संयोजक जितेंद्र ने विधायक के ऊपर काली स्याही फेंकने को लेकर भी काफ़ी हंगामा हुआ। इस बात को लेकर विधायक और पुलिस, अ, में एक दूसरे को देखने की धमकी देने लगे। विधायक सोमनाथ भारती ने कोतवाल से उनकी वर्दी उतरवाने तक की बात कही थी। इस बात को लेकर मंगलवार या मतलब 12 जनवरी को कांग्रेस के हरचंदपुर विधायक राकेश सिंह ने अपने बयान में उत्तर प्रदेश सरकार की तारीफ करते नजर आए और उन पर कहा कि उन्होंने आप विधायक पर देशद्रोह जैसे मुकदमे लगाने की बात भी की है। राकेश सिंह आम आदमी पार्टी के, अ, सोमनाथ भारती को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जैसा ईमानदार और पूजनीय मंत्री शायद ही किसी प्रदेश में होगा और आप पार्टी के विधायक जिसने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की भत्सरना की अपशब्दों का प्रयोग किया, ऐसे विधायक के ऊपर कठोर से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए और देशद्रोह तक का मुकदमा चलना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री की जगह उनको पूजा जाता है, वे लोग उनको भगवान की तरह पूजते हैं। उन्होंने कहा कि इतना ईमानदार और कर्मठ और पूजनीय आज तक उत्तर प्रदेश में कोई मुख्यमंत्री नहीं हुआ है और ना आगे होगा।
ये पूछे जाने पर कि वो कांग्रेस के विधायक हैं और कांग्रेस लगातार भाजपा का विरोध करती रही है और वो बीजेपी के मुख्यमंत्री की तारीफ कर रहे हैं, इस पर उन्होंने कहा कि मैं कांग्रेस का विधायक बना हूँ चालीस साल के बाद। मैं जन्म से हिंदू और हिंदुस्तानी हूँ। सीएम योगी और मेरे विचार मिलते हैं, इसलिए मैं उनका समर्थन करता हूँ। उनसे ज़्यादा ईमानदार कांग्रेस में एक भी नेता नहीं है जितना योगी आदित्यनाथ हैं। ये काफ़ी बहुत बड़ी बड़ी बातें, काफ़ी वज़न वाली बातें हैं। ऐसा कांग्रेस की तरफ से आना कांग्रेस के लिए वाकई में बहुत ही चिंताजनक बात है। ये और कोई नहीं, ये कांग्रेस के विधायक राकेश सिंह का कहना है, जो कि रायबरेली के एमएलसी दिनेश प्रताप सिंह के छोटे भाई भी हैं, जबकि एमएलसी दिनेश प्रताप सिंह भाजपा में हैं और वर्तमान में हरचंदपुर विधायक राकेश सिंह भाजपा का पक्ष लेते नजर आ रहे हैं। इससे ये भी लग रहा है कि कांग्रेस के विधायक अपनी ही पार्टी का विरोध कर रहे हैं और उत्तर प्रदेश के योगी की तारीफ कर रहे हैं। दरअसल पिछले कुछ समय में जो चीज़ें हम लोगों ने देखी हैं, जो हमारे सामने हुई हैं, उसमें हमने ये भी देखा कि कैसे कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक को लेकर ही कई सारे विवाद आने सामने शुरू हो गए। कई सारे वरिष्ठ नेताओं ने चिट्ठी पत्री भी करी, लेकिन उनको इसका जवाब माकूल मिला नहीं। और जिस तरीके से किसान आंदोलन में कांग्रेस एक बहुत ही प्रबल आवाज़ बनकर सामने उठी थी और लग रहा था कि शायद वो इस किसान आंदोलन को अंजाम तक पहुंचा ही देगी, और फिर जो अचानक एकदम से राहुल गांधी बीच में ही छोड़ के किसानों को चले गए, उसके ऊपर भी सवालिया निशान उठे कि भाई आखिर ऐसा क्या कारण था कि ये बीच में ही ऐसे किसानों को छोड़ के चले गए। क्योंकि शुरुआत में तो ऐसा लग रहा था कि भाई इस गर्म तवे पे सारी रोटियां कांग्रेस ही सेक लेगी, लेकिन ऐसा लगता है कि बीच में शायद उनको फार्म लॉ समझ में आ गया भाजपा के दृष्टिकोण से, और उन्होंने कहा कि चलिए ठीक है, अब इस मामले से अपने आप को दूर कर लेना ही ठीक होगा। लेकिन इन सभी बातों के बीच में जो एक बात जो निकल के सामने आई है और जो सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली भी है मेरे लिए भी, और जो भी कोई लोग राजनीति को, किसी पार्टी विशेष को नहीं बल्कि राजनीति को फॉलो कर रहे हैं, कि भाई जिस तरीके से आप एक अभद्र टिप्पणियां कर रहे हैं किसी के बारे में, आप जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, और चलिए ठीक है आप वो एक मुख्यमंत्री के लिए दे रहे हैं, हम वो चीज़ एक मान भी लेते हैं, लेकिन अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा है सोमनाथ भारती का, तो उसमें वो जिस तरीके से पुलिस के आला अफसर को ये बोलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं कि मैं तुम्हारी वर्दी उतरवा दूंगा, तो उनका वो वीडियो देखते हुए मेरे को कौन था एक आलम करके कोई वहाँ का नेता था, मेरे को उसका नाम याद नहीं आ रहा है, आज़म खान, आलम नहीं सॉरी, आज़म खान जो वहाँ के नेता थे, उनकी याद आती है कि उनका भी एक ऐसा ही वीडियो वायरल हुआ था जिसमें वो एक पुलिस वाले को, बल्कि लेडी पुलिस ऑफिसर को धमकी देते हुए नजर आए थे। और बाद में फिर योगी आदित्यनाथ जी ने उनका क्या हश्र किया या उनकी जो फाइलें खोली और जो उनके पुराने कत्ते चिट्ठे थे वो बाहर निकाले, उसके बाद उनका जो हश्र हुआ वो वाकई में देखने लायक भी था और कई सारे लोगों के लिए संतोषजनक भी था। तो ऐसे में मंत्रियों को भी अपनी मर्यादा में रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक पढ़े लिखे इंसान से जो कि अपनी काबिलियत को सिद्ध करके, ना कि लोगों से झूठ बोलकर, बल्कि सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई लिखाई करके अपनी काबिलियत को सिद्ध करके किसी ओहदे में पहुंचा है, तो वो यकीनन आपसे ज़्यादा समझदार भी होगा और आपसे ज़्यादा पढ़ा लिखा भी होगा। ठीक है, आप जनता के प्रतिनिधि हैं, आप जनता को लीड कर रहे हैं, ये चीज़ समझ में आती है, लेकिन हर एक पद की अपनी अपनी गरिमा होती है। यदि आप उस गरिमा की सीमा को लांघेंगे तो बनी सी बात है कि आपकी इज्जत भी फिर उस तरीके से कोई और कर भी नहीं पाएगा।
तो इन सभी चीज़ों को नेताओं को भी समझना चाहिए, अफसरों को भी समझना चाहिए, क्योंकि अगर आप लोग इन चीज़ों को नहीं समझेंगे तो आपका अनुसरण करने वाले जो लोग हैं, जो आपके पीछे पीछे चलते हैं, वो भी फिर कुछ इसी तरह की कार्रवाई करते हुए दिखाई देंगे। और मुझे नहीं लगता किसी भी शख्स को ये चीज़ अच्छी लगेगी कि भरी सभा में, लोगों के बीच में, मीडिया के बीच में उसके मुंह पर काली स्याही फेंकी जाए। अब काली स्याही फेंकने का तो एक ये नया <laughs> कांड हो गया है जो काफ़ी समय तक अब चर्चा में रहेगा। बहरहाल उम्मीद करता हूँ कि सोमनाथ भारती जी से कोई प्रेरणा ना ले और इस तरह की हरकत को भविष्य में अंजाम ना दे। उम्मीद करता हूँ जो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता था आप समझ गए होंगे। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।